Hello and welcome back guys. आज का हमारा टॉपिक है Chargaff's Rule. इस रूल के बारे में आज हमें पढ़ने वाला है। अब इतना तो आप लोगों को पता ही होगा ना कि ये किस चीज़ से रिलेटेड है, ये DNA के, अ, DNA से रिलेटेड है, ठीक है। तो इस रूल को पढ़ने से पहले हमें कुछ बातें पता होनी चाहिए DNA के बारे में। तो DNA की जो बेस कंपोजिशन होती है ना, जो DNA की बेस कंपोजिशन होती है वो हर स्पीशीज़ के लिए अलग-अलग होती है। जैसे कि आपका DNA अलग है, मेरा DNA अलग है। तो जो DNA होता है उसकी जो बेस कंपोजिशन होती है, DNA की base composition varies from species to species, हर एक स्पीशीज़ के लिए अलग होती है, ठीक है जी। एक स्पीशीज़ में अ, एक DNA का सीक्वेंस होगा, दूसरी वाले के अंदर कोई और सीक्वेंस होगा। तो DNA की जो बेस कंपोजिशन होती है it varies from one species to another. Now <clears throat> अगर हम एक ही स्पीशीज़ के दो अलग-अलग टिश्यूज से DNA को आइसोलेट करेंगे ना, तो वो DNA की जो सीक्वेंस होगी ना, जो उसका कंपोजिशन होगा ना, वो सेम होगा। मतलब कि अगर हम विद इन द स्पीशीज़ देख रहे हैं, एक स्पीशीज़ के अंदर अगर हम देख रहे हैं तो DNA जो है वो सेम मिलेगा, लेकिन अगर हम अलग-अलग स्पीशीज़ के अंदर देख रहे हैं तो DNA जो है वो डिफरेंट मिलेगा, ठीक है। I hope this is clear to you all. अब हम थोड़ा रूल के ऊपर आते हैं। So Chargaff's rule, it was named after Austrian biochemist Erwin Chargaff. अब भाई Chargaff देखो इतना कॉम्प्लिकेटेड नाम रखा हुआ है ना, तो ये तो सोच ही सकते हो, समझ ही सकते हो आप इसको पढ़ के कि ये इसके साइंटिस्ट के बाद ही रखा होगा। तो इनके जो साइंटिस्ट थे उनका नाम था Erwin chargaff. अन-, Erwin chargaff जो है वो एक ऑस्ट्रियन बायोकेमिस्ट थे और उन्होंने ही इस रूल की डिस्कवरी की थी कि DNA के अंदर ऐसे ऐसे होता है, और उन्होंने उस रूल को नाम दे दिया Chargaff's Rule. अ, एक बात जो ध्यान देने की वो ये है कि ये वाला जो रूल है ये बेसिकली डबल स्ट्रैंडेड DNA के लिए होता है, डबल स्ट्रैंडेड DNA के लिए होता है ये वाला रूल, ठीक है जी। और, अ, ये वाला जो क्वेश्चन है ये मोस्टली एग्जाम्स में भी पूछा जाता है कि Chargaff's Rule जो है वो सिंगल स्ट्रैंडेड DNA के लिए होता है, आरएनए के लिए होता है या डबल स्ट्रैंडेड DNA आरएनए के लिए होता है। तो मल्टीपल चॉइस में ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है जी। तो Chargaff's Rule जो है वो हमने पढ़ा कि डबल स्ट्रैंडेड DNA के लिए दिया था Erwin chargaff ने। तो इन्होंने क्या कहा इस रूल के अकॉर्डिंग, इस रूल के अकॉर्डिंग इन भाई साहब ने कहा कि the molar ratio of adenine to thymine equals to 1। Similarly the molar ratio of guanine to cytosine equals to 1। I hope ये आपको पता होगा ना, ए से एडेनिन, टी से thymine, G for guanine, C for cytosine. तो एक बेसिक DNA के अंदर अब देखो, क्योंकि हम DNA की बात करें तो हम यूरेसिल को नहीं लेंगे, ठीक है। DNA के अंदर क्या होता है, एडेनिन होता है, थाइमिन होता है, ग्वानिन होता है, साइटोसिन होता है। और आरएनए के अंदर कौन से कंपोनेंट्स होते हैं, आरएनए के अंदर होता है एडेनिन, अ, ग्वानिन, साइटोसिन और यूरेसिल। थाइमिन जो है वो यूरेसिल से रिप्लेस्ड होता है, ये आरएनए के अंदर होता है। लेकिन हम स्पेसिफिकली DNA की बात करें तो जो चार, अ, सीक्वेंसेस हमारे पास मिलेगी उसमें होगा एडेनिन, थाइमिन, ग्वानिन और साइटोसाइन। तो इन भाई साहब, चार का भाई साहब ने कहा कि जो एडेनिन की, अ, रेशियो है, molar ratio, अ, adenine to था-, थाइमिन की, वो 1 के इक्वल है, और उसी तरह ग्वानिन टू साइटोसिन की भी 1 के इक्वल है। अब आपको ये पता है ना कि एडेनिन जो है वो थाइमिन के साथ बॉन्ड बनाता है और ग्वानिन जो है वो साइटोसाइन के साथ बॉन्ड बनाता है। तो ये वाली जो बॉन्ड है ना एडेनिन टू थाइमिन, इसकी मोलर रेशियो 1 होती है। सिमिलरली ग्वानिन टू साइटोसिन की मोलर रेशियो 1 होती है। ये उनका पहला रूल था। दूसरे रूल में उन्होंने कहा कि सम ऑफ purines, purines कौन से होते हैं, एडेनिन और, एडेनिन और ग्वानिन, equals that of pyrimidines. Pyrimidines कौन से होते हैं? साइटोसिन और thymine in case of DNA. So उन्होंने कहा कि जितने Purines प्रेजेंट होंगे ना उतने ही Pyrimidines होंगे, कि प्यूरिन का नंबर जो है वो पायरिमिडीन के इक्वल होगा, जितने Purines होंगे उतने ही Pyrimidines होंगे। थर्ड रूल में उन्होंने कहा कि the percentage of C plus G, that is cytosine plus guanine, does not necessarily equals the percentage of adenine plus thymine. मतलब ये है कि अगर हम एडेनिन और थाइमिन की बात करें इनकी मोलर रेशियो 1 है, साइटोसाइन और ग्वानिन की बात करें इनकी मोलर रेशियो 1 है, लेकिन ये जरूरी नहीं है कि जितना ये वाली Pyrimidines प्रेजेंट है उतने ही एडेनिन और थाइमिन प्रेजेंट होंगे। अब सेकंड रूल में आप कहोगे कि आपने तो बोला था इक्वल होते हैं, नहीं इक्वल नहीं होते हैं। सेकंड रूल को आप ध्यान से देखो, इसने कहा है कि जो इनका सम होता है ना, सम ऑफ Purines, इन दोनों का सम वो पायरिमिडीन के इक्वल होगा, ठीक है जी। और इसमें हम कह रहे हैं कि जो परसेंटेज है इस सी प्लस जी की, इसमें तो हम स्पेसिफिकली Purines की बात कर रहे हैं, एडेनिन और ग्वानिन, लेकिन यहाँ पर हम साइटोसिन और ग्वानिन की बात कर रहे हैं, ठीक है। साइटोसिन और ग्वानिन की बॉन्ड बनती है, तो जरूरी नहीं है कि जितनी बॉन्ड साइटोसिन और ग्वानिन की बनेगी उतनी ही एडेनिन और थाइमिन की बनेगी, ये बात जरूरी नहीं है, ठीक है। बच्चे बहुत कंफ्यूज करते हैं सेकंड और थर्ड रूल के बीच में, तो इसीलिए मैं आपको इसको बार बार फोकस करके समझा रही हूँ कि Purines जो है उनकी सम जो है वो Pyrimidines के इक्वल होता है, लेकिन अगर हम बॉन्ड्स की बात करें ना तो साइटो, ये जरूरी नहीं है कि साइटोसिन और ग्वानिन के बीच में जितनी बॉन्ड्स हैं उतनी ही बॉन्ड्स आपको एडेनिन और थाइमिन के बीच में मिलेगी। सो ये जरूरी नहीं है, लेकिन अगर हम कहें तो Purines का सम जो है वो Pyrimidines के इक्वल होता है, ठीक है जी। I hope this is clear to you all. अब ये हमने डबल स्ट्रैंडेड, अ, DNA के लिए पढ़ा। अ, इसमें एक जो, अ, ये FirstParityRule में आता है। जो SecondParityRule था Chargaff जी का, उन्होंने क्या किया था, उन्होंने डबल स्ट्रैंडेड DNA के दो स्ट्रैंड्स को अलग कर दिया। क्या किया उन्होंने, जैसे कि एक डबल स्ट्रैंडेड DNA था, ठीक है, उन्होंने क्या किया कि इसके दोनों स्ट्रैंड्स को अलग कर दिया। और अब ये क्या होगा, अब हम ये डबल स्ट्रैंडेड था, अब हम इसको कह सकते हैं कि ये सिंगल स्ट्रैंडेड है, दो स्ट्रैंड्स, ठीक है, उन्होंने उनको आइसोलेट कर लिया, ठीक है जी। और उन्होंने क्या देखा कि जो सिंगल स्ट्रैंडेड DNA है ना, डबल स्ट्रैंडेड के अंदर तो हम ये बात प्रूव कर चुके हैं कि जितने एडेनिन होंगे उतने ही थाइमिन होंगे, जितने ग्वानिन होंगे उतने ही साइटोसिन होंगे। और सिंगल स्ट्रैंडेड DNA, जब उस DNA को तोड़कर उन्होंने सिंगल स्ट्रैंडेड फॉर्म में इसको आइसोलेट किया तो उन्होंने ये देखा कि जितने, जितनी परसेंटेज एडेनिन की है अप्रोक्सीमेटली उतनी ही थाइमिन की है, और जितनी परसेंटेज साइटोसिन की है अप्रोक्सीमेटली उतनी ही ग्वानिन की है। तो उन्होंने ये बात कही कि सिंगल स्ट्रैंडेड DNA के अंदर भी इनकी परसेंटेज जो है वो अप्रोक्सीमेटली इक्वल है। लेकिन ये बात उन्होंने कैसे कही, उन्होंने डबल स्ट्रैंडेड DNA को देखते हुए कही ये बात, वहाँ से आइसोलेट करके बताई। लेकिन इसका इंडिविजुअली कोई प्रूफ नहीं है कि सिंगल स्ट्रैंडेड DNA के अंदर इनकी रेशियो इक्वल होती है। सो इस बात का क्योंकि कोई प्रूफ नहीं है तो इसीलिए अभी, अभी तक हम इसे एज अ हाइपोथेसिस मानते हैं। लेकिन ये बात उन्होंने कही थी तो हम पढ़ते जरूर हैं इस बात को, ठीक है जी। लेकिन इसका अभी तक कोई ऐसा, अ, खास प्रूफ हमें मिला नहीं है कि हाँ इनकी रेशियो सिंगल स्ट्रैंडेड DNA के अंदर भी इक्वल होती है। तो इसीलिए हम डबल स्ट्रैंडेड DNA पर ज़्यादा फोकस करके पढ़ते हैं, क्योंकि इसमें हमें श्योर है कि इनकी परसेंटेज जो है वो इक्वल होती है एडेनिन की थाइमिन के और ग्वानिन की साइटोसिन के, ठीक है जी। अब ये हमने पढ़ लिया है Chargaffs Rule के बारे में। अब थोड़ा सा देख लेते हैं कि इसके ऊपर Numericals किस फॉर्म में आते हैं।
यहाँ पर मैंने एक Numerical लिया है। सो uh, गिवन है हमें कि साइटोसिन जो है वो ट्वेंटी मोल परसेंट है। साइटोसिन कितना है? ट्वेंटी मोल परसेंट है। और हमें कहा है कि प्यूरिन का मोल परसेंट आपको निकालना है। साइटोसाइन हमें गिवन है साइटोसाइन का मोल परसेंट, और हमसे कह रहे हैं कि प्यूरिन का मोल परसेंट निकालो। अब साइटोसाइन क्या है? साइटोसाइन जो है वो एक पायरिमिडीन है। ये पता है ना आपको प्यूरिन कौन कौन से होते हैं? दो, एडेनिन और ग्वानिन। और Pyrimidines कौन से होते हैं? साइटोसिन और थाइमिन। तो साइटोसाइन क्या है? वो एक पायरिमिडीन है। और हमें पता है कि जितने Purines होते हैं ना उतने ही क्या होते हैं? Pyrimidines होते हैं। तो अब हम इस बेसिस पर इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। साइटोसिन की परसेंटेज हमें दी हुई है और प्यूरिन की परसेंटेज हमें फाइंड आउट करनी है। तो इसके अंदर साइटोसिन की परसेंटेज जो है वो हमें दी हुई है। अब हमें पता है कि DNA के अंदर जितने भी साइटोसिन रेसिड्यूज होते हैं उतने ही ग्वानिन रेसिड्यूज हो सकते हैं। तो क्या मैं कह सकती हूँ कि साइटोसिन जितने होंगे उतने ही ग्वानिन होंगे, और साइटोसिन कितने हैं? ट्वेंटी मोल परसेंट, तो ग्वानिन भी ट्वेंटी मोल परसेंट होंगे। आई कैन से दिस, है ना। तो जितने साइटोसिन है उतने ही ग्वानिन होंगे, टोटल कितने हो गए ये? ट्वेंटी परसेंट। तो अब हमने क्या निकाल लिया? हमने साइटोसिन और ग्वानिन का मोल परसेंट निकाल लिया। हमें चाहिए Purines का, ठीक है। हमने कहा था कि जो सम है, जो मोलर रेशियो है एडेनिन टू थाइमिन की वो वन के इक्वल है। सिमिलरली ग्वानिन टू साइनिन की भी वन के इक्वल है। Purines और Pyrimidines का सम इक्वल है, ठीक है जी। तो हम कह सकते हैं कि एडेनिन प्लस ग्वानिन यानी कि Purines प्लस Pyrimidines जो है वो हंड्रेड परसेंट होंगे, हंड्रेड के इक्वल होंगे। तो बस हो गया काम। हमें साइटोसिन और ग्वानिन की परसेंटेज पता है तो इसमें पुट कर देंगे हम एडेनिन ग्वानिन की जगह पे twenty plus thymine plus cytosine की जगह पे भी ट्वेंटी, क्योंकि वो भी ट्वेंटी है, दैट इज हंड्रेड परसेंट, ठीक है। नाउ इसको हम अलग कर सकते हैं, तो ये हो जाएगा एडेनिन की परसेंटेज थाइमिन के इक्वल होते हैं, तो हम इसे लिख सकते हैं A plus twenty plus A plus twenty that is hundred percent. तो हम कह सकते हैं two A plus forty percent is equal to hundred percent. तो two A is equal to hundred minus forty percent, A is equal to sixty percent divide by two that is thirty percent. यानी कि हमारे पास एडेनिन की परसेंटेज आ गई है थर्टी परसेंट। तो अब हमें कहा है कि Purines का हमें नंबर निकालना है। तो Purines क्या होता है? प्यूरिन होता है एडेनिन प्लस ग्वानिन। एडेनिन की परसेंटेज कितनी है? थर्टी, ग्वानिन की परसेंटेज हमें दी हुई थी ट्वेंटी, तो टोटल कितना हो गया? फिफ्टी परसेंट। तो इस तरह के Numericals आपसे पूछे जा सकते हैं। और अब ये मेथड आपको समझ आ गया होगा सॉल्व करने का। So I hope you like the video, and if you like the video don't forget to like, share and subscribe my channel. Thanks for watching.